आज इस पाम का एनालिसिस करना है। इनका सवाल है गवर्नमेंट जॉब को लेकर। ये जानना चाहते हैं कि इनके हाथ में सरकारी नौकरी के कितने चांसेस हैं। आगे एनालिसिस में इनके सवालों का जवाब इन्हें मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। जुपिटर की फिंगर रिंग फिंगर से थोड़ी सी छोटी है, तो ऐसे लोग निर्भीक होते हैं, निडर होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं। लिटिल फिंगर पहले पर तक नहीं पहुंच पा रही है और साइज़ में बहुत ही ज़्यादा छोटी है, तो काम को, पैसे को, टाइम को मैनेज कर पाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है इनके लिए। अंगूठा बहुत ही अच्छा है, सशक्त है, हल्का सा बैंड हो रहा है। अंगूठा जब भी हल्का सा भी बैंड होता है तो ऐसे लोगों का जो नेचर होता है वो मिलनसार टाइप होता है। दोस्तों की संख्या इनकी बहुत ही ज़्यादा होती है और जब अंगूठा इतना मांसल हो, अच्छा हो साइज़ में, तो ज़िद्दी होते हैं, प्लानिंग बहुत अच्छी बनाते हैं, उसे इम्प्लीमेंट भी अच्छे से कर पाते हैं। कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर इनका बिल्कुल भी नहीं होता है, अपने हितों की अच्छे से रक्षा करना जानते हैं। अब चलते हैं माउंट्स वगैरह देख लेते हैं। जुपिटर का माउंट हल्का सा यहाँ से दबा हुआ है और यहाँ से हल्का सा उभार है, तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ फैमिली लाइफ, सोशल लाइफ और मैरिज लाइफ तीनों थोड़ी बहुत डिस्टर्ब होगी। मैरिज लाइफ उतनी ज़्यादा डिस्टर्ब मुझे होती हुई दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि इनके हाथ में इंडिपेंडेंट क्रॉस का साइन बन रहा है। जब भी आपके हाथ में क्रॉस बने जुपिटर के माउंट पे, तो वो आपकी मैरिज लाइफ को बेहतर बनाता है, यानी इन लोगों के जो लाइफ पार्टनर होते हैं वो समझदार होते हैं। सैटर्न माउंट यहाँ से फ्लैट है और यहाँ पे हल्का सा उभार है, तो जब भी सैटर्न माउंट हल्का सा यहाँ से दबा हुआ होता है तो तरक्की मिलने में हल्की सी देरी हो जाती है, और जब यहाँ पे उभार हो तो सुबह उठने में आलस आता है। सन माउंट हल्का सा यहाँ दबा हुआ है, तो वही है कि आपको सक्सेस मिलने में टाइम लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सक्सेस मिलता नहीं है, बिल्कुल मिलता है। वो आगे साइन वगैरह के ज़रिए हम देखेंगे। मर्क्यूरी माउंट यहाँ से दबा हुआ है और यहाँ से उभार है। जब भी मर्क्यूरी माउंट इस तरफ से दबा हुआ होता है तो बोलने की कला में ये लोग बहुत ही पीछे रह जाते हैं। जब भी अपनी बात कहने की कोशिश करते हैं, सामने वाला इन्हें गलत ही समझ बैठता है। ये कभी भी खुद को क्लेरिफाई नहीं कर पाते हैं लोगों के सामने में। शब्दों का वह होता है, लोग गलत समझ बैठते हैं, हर्ट होने के चांसेस इनके बहुत ही ज़्यादा होते हैं। लेकिन जब यहाँ पे उभार होता है तो फेम पाने की इच्छा इन लोगों की बहुत ही ज़्यादा होती है, प्रबल होती है। अपमास बहुत ही बढ़िया है, तो जिन लोगों से जब ये मिलते हैं तो पूरी एनर्जी के साथ मिलते हैं। साथ ही जिनका भी अपमास बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, ऐसे लोग लगातार भी आठ नौ घंटे भी काम को जब करते हैं, मान लीजिए लैपटॉप के सामने बैठे हैं या स्टडी कर रहे हैं, तो इनकी एनर्जी एक समान होती है। ये कभी भी बोर नहीं होते हैं, थकते नहीं हैं जल्दी।
लोअर मास भी इनका बहुत ही ज़्यादा शानदार है, बहुत ही अच्छा है, तो इम्यूनिटी इनकी बहुत ही अच्छी होगी, शारीरिक जो क्षमता होती है वो शानदार होगी इनकी। वेनस माउंट इनका शानदार है, बहुत ही बढ़िया है। मैरिज लाइफ बहुत ही अच्छी होती है जिनका वेनस माउंट अच्छा होता है, साथ ही लग्जीरियस लाइफ होती है, ज़िंदगी में कभी किसी चीज़ का भाव इन्हें देखना नहीं पड़ता है। बाकी अप्स एंड डाउन आते हैं, वो देखेंगे आगे। मून माउंट भी अच्छा है, बढ़िया है, तो फॉरेन ट्रिप ये देता है, इमेजिनेशन बढ़ा देता है, यानी इमेजिनेटिव होते हैं ऐसे लोग जिनका मून माउंट बेहतरीन होता है। बहुत ही अच्छा नहीं है लेकिन अच्छा है। साथ ही फॉरेन से इनकम भी ये करवाता है। और जब भी आपका मून माउंट अच्छा होता है तो बाहरी लोगों की मदद इन्हें बहुत ज़्यादा मिलती है। मतलब ये कि फैमिली के लोग नहीं, दोस्त नहीं, अनजान लोग इनकी मदद अच्छे से करते हैं। अब देख लेते हैं लाइंस को। हार्ट लाइन इनकी बिल्कुल एकदम से स्टार्ट हो रही है। जुपिटर से तो नहीं कह सकते हम, नहीं जुपिटर से स्टार्ट नहीं हो रही है, ये सटर्न से स्टार्ट हो रही है। जब भी आपका जो हार्ट लाइन है वो सटर्न से स्टार्ट होता है तो ऐसे लोग सुबह उठते ही सबसे पहले ये सोचते हैं कि पैसा कहाँ से और कैसे कमाया जाए। साथ ही इनके जो हार्ट लाइन में बदलाव मुझे देखने को मिल रहा है वो एज है इनकी, ये 41 या 43 के आसपास इनके अंदर गुस्सा बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, यानी इन्हें गुस्सा बहुत आएगा। एक बार फिर से एज कैलकुलेट कर लेते हैं। हाँ जी, 43, 42, 43 के आसपास से इनके अंदर गुस्सा प्रबल हो जाएगा, गुस्सा आना स्टार्ट हो जाएगा। कोशिश कीजिए गुस्से से दूर रहने के लिए, उस एज में थोड़ा सा अलर्ट रहना है, क्योंकि बिना रीज़न के चेंजेस नहीं आते हैं, चाहे वो हार्ट लाइन हो या माइंड लाइन हो या हार्ट या लाइफ लाइन हो। इनकी जो माइंड लाइन है, एक तो काफ़ी एज तक ये लाइफ लाइन से अटैच होके चली है यहाँ तक, तो बंधन योग इस एज तक है, तकरीबन एज होगी इनकी 26, 27 तक तो बंधन योग है, यानी खुद से सोच पाने की क्षमता इनकी बहुत ही ज़्यादा वीक होती है और इंडिपेंडेंट होने के चांसेस इनके 29 के बाद ही बन रहे हैं, यानी 29 से ये अपने हिसाब से अपनी लाइफ जीना स्टार्ट कर देते हैं ऐसे लोग जिनके लिए मतलब इनके हाथ में 29 से ही इंडिपेंडेंट लाइफ जीने के चांसेस हैं, उससे पहले नहीं। साथ ही इनकी जो माइंड लाइन है वो ब्रेक हो हो के चल रही है और यहाँ से यहाँ से मुझे जुपिटर से स्टार्ट होती हुई दिखाई दे रही है। पूरी क्लियर तो नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है हाँ जुपिटर से ही शायद, हाँ जुपिटर से ही स्टार्ट हो रही है। तो जब भी आपकी माइंड लाइन जुपिटर से स्टार्ट होती है, और वो भी इतनी बड़ी जब माइंड लाइन होती है, तो ऐसे लोग, लोगों की सोच बहुत ही प्रोग्रेसिव होती है, अपनी एनर्जी को एक पॉइंट पे कंसंट्रेट करना जानते हैं और इन्हें पता होता है कि इनको लाइफ में कब क्या चाहिए और उसे कैसे पाना है। तो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और साथ ही इनका जो माइंड लाइन है वो यहाँ पे ब्रेक हो रहा है, यानी सेम एज है, यहाँ हार्ट लाइन भी ब्रेक हो रही है इनकी और यहाँ पे माइंड लाइन भी ब्रेक हो रही है। यानी फोर्टी टू और फोर्टी थ्री जो एज है उसमें थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ना कोई इश्यूज आपकी लाइफ में आने वाले हैं, क्योंकि आपकी जो लाइफ लाइन है वहाँ पर भी ये ब्रेक मुझे दिख रहा है। तो तीनों जगह पे जब एक ही चीज़ आपको दिखाई दे तो वो कहीं ना कहीं उस एज में आपको सतर्क रहना है। तो 41 के बाद से आप थोड़ा सा देखिएगा कि लाइफ में आखिर क्या होने वाला है और थोड़ा सा उस एज में सतर्क रहना है। यानी 42 या 43, वन ईयर प्लस माइनस मैं करके इसलिए चलती हूँ क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि किसी भी इंसान का हाथ में सामने से देख नहीं रही हूँ और वो पिक्स अपने हिसाब से ले रहे हैं, तो वन ईयर एज में दिक्कत आ जाती है जब आप पिक्स के थ्रू एज कैलकुलेट करते हैं। अब चलते हैं इनकी लाइफ लाइन को देख लेते हैं। तो लाइफ लाइन इनकी इस एज तक यानी ट्वेंटी एट एट तक ब्रेक हो के चल रही है और माइंड लाइन से अटैच होके चल रही है। तो कहीं ना कहीं ट्वेंटी एट तक ये इंडिपेंडेंट होने के जो का जो सपना होगा इनका वो पूरा होता हुआ मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन ट्वेंटी नाइन के बाद से मुझे अच्छा बदलाव दिख रहा है। अब एज वाइज हम बता देते हैं कि इनके लाइफ में कब कहाँ कौन-कौन से चेंजेस आने वाले हैं। अब चलते हैं एज वाइज कैलकुलेट करके देख लेते हैं कि इनके लाइफ में क्या-क्या खास होने वाला है आगे, या अभी तक इनके हाथ में क्या-क्या चीज़ें हमें दिख रही हैं। एक तो उन्नीस साल की जब ये होंगी या होंगे तब से इनके लाइफ में कोई ना कोई चेंज आया। देन आफ्टर ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी टू में कोई इश्यूज़ आए, हेल्थ इश्यूज़, जो कि इनके हाथ में साफ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो इनकी लाइफ लाइन है वो पूरी तरह से ब्लर हो गई है। जब भी आपकी लाइफ लाइन ब्लर हो जाए या मिटने लगे और साइड में कोई भी मंगल की रेखा ना हो, तो वो कहीं ना कहीं कोई बड़े बड़ा जो हेल्थ प्रॉब्लम होता है वो बताता है। तो यहाँ पे मुझे कोई मंगल का की जो रेखा है वो नहीं दिख रही है और यहाँ पे ब्लर होता हुआ मुझे लाइफ लाइन इनका दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई हेल्थ इश्यूज आए होंगे। साथ ही यहाँ पे कोई बड़ा बदलाव है, ये ट्वेंटी फाइव है, ये twenty three, twenty four, twenty five, twenty five में कोई बड़ा बदलाव है। और जब भी किसी पर्टिकुलर एज से आपकी जो मंगल रेखा स्टार्ट होती है तो एक तरह से ये जीवन साथी को इंडिकेट करता है, यानी ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स में इनकी शादी हुई होगी, जो कि इस एज में।
अब जानना है हमें कि इनके लाइफ में पॉजिटिव चेंज कब आने वाला है। 29 यानी 28 खत्म होते ही 29 के आसपास से कोई ना कोई बड़ा बदलाव इनके लाइफ में आता हुआ मुझे दिख रहा है। यहाँ से यहाँ से इनकी लाइफ पटरी पे आती हुई दिख रही है 29 से। वन ईयर प्लस माइनस करके चलिएगा क्योंकि आप सामने नहीं हैं और पिक्स के थ्रू मैं इस कैलकुलेट कर रही हूँ तो थोड़ी बहुत दिक्कत आती है और वन ईयर इधर उधर हो ही जाता है। तो 29 मुझे ऐसा लग रहा है 29 से इनके लाइफ में पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, कोई ना कोई तरक्की इन्हें मिलने के आसार मुझे दिख रहे हैं। साथ ही 31 में, एक तो 31 में कोई ना कोई राहु की लाइन इन्हें कट कर रही है, थोड़ी बहुत इश्यूज 31 में इन्हें फेस करने होंगे, लेकिन उसके साथ ही बड़ा चेंज, बड़ी खुशी इन्हें मिलने वाली है 31 के आसपास। तो 31 मैंने कहा है तो 30 भी हो सकता है और 32 भी हो सकता है, लेकिन 32 होने के चांसेस ना के बराबर है। हाँ, 31 के चांसेस 100% है। तो 31 में कोई ना कोई बड़ी खुशी आपको मिलती हुई मुझे दिख रही है। उसके बाद लाइफ यहाँ तक स्मूथ है, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ अच्छे से चल रहा है। और यहाँ पे तकरीबन एज होगी 36 के आसपास। यहाँ पे कोई ना कोई राहु की लाइन ने इसे कट किया है तो इश्यूज आने के चांसेस हैं 37 में। और उसके बाद से लगातार, लेकिन अच्छा क्या है कि बुरा होने के साथ साथ एक अच्छी चीज़ क्या हो रही है कि यहाँ पे ऑफशूट है, तो या तो ये राहु की लाइन होगी, यानी प्रॉब्लम के साथ खुशी भी है क्योंकि एक अपवर्ड ब्रांच निकल रहा है लाइफ लाइन से, तो प्रॉब्लम भी है और खुशी भी है। लेकिन ये भी हो सकता है कि यहाँ से जब ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में माइंड लाइन को कट ना करे और यहाँ पे जाके अटैच हो जाए, तो हो सकता है कि ये इन्वेस्टमेंट लाइन हो, मे भी हो सकता है, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ क्योंकि पिक पूरी तरह से क्लियर नहीं है और मुझे दिखाई नहीं दे रहा है कि ये लाइन कहाँ पे जाके स्टॉप हुई है। लेकिन वही है कि 36 में आपको कोई ना कोई बड़ी अचीवमेंट मिलेगी जिससे आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलने के चांसेस हैं। लेकिन उसके बाद से लेकर के यहाँ तक, यानी 36 से लेकर के 42, 43 तक प्रॉब्लम है, यहाँ से यहाँ तक बड़ा ही ड्रामेटिक चेंज मुझे दिख रहा है। एकदम से cuts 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 back to back back to back cuts हैं। आप देखिए, मैं इसे जूम इन करके दिखाता हूँ, दूसरा पिक लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा कट्स हैं और साथ ही यहाँ पे आपके वेट बढ़ने के चांसेस भी हाई हैं, तो थोड़ा सा हेल्थ कंट्रोल करके रखना है। और ये कट जो कि मैंने कहा है आपको कि 41 या 42 में, माफ़ कीजिएगा 42 या 43 में, जो कि आपकी माइंड लाइन पे भी है, आपकी हार्ट लाइन पे भी है और आपके लाइफ लाइन पे भी है, और यहाँ से राहु की लाइनें ज़बरदस्त तरीके से काटा है। तो ये जो एज है 42 या 43, इसमें थोड़ा सा अलर्ट रहना है क्योंकि चेंजेस यहाँ से मुझे दिख रहे हैं, थोड़ा सा अलर्ट रहना है। तो ये जो आपका हेल्थ है वो थोड़ा बढ़ जाएगा और ये तकरीबन फोर्टी सेवन तक रहेगा, लेकिन फोर्टी सेवन के बाद से फिफ्टी और फिफ्टी फोर, ये दो बड़े बड़े ऑफशूट है आपके हाथ में, यानी कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट आपको उस एज में मिलता हुआ मुझे दिख रहा है। और उसके बाद आपकी जो लाइफ लाइन है वो पूरी तरह से ब्रेक होती हुई मून माउंट की तरफ शिफ्ट हो रही है। तो कहीं ना कहीं फॉरेन ट्रिप या फॉरेन में दो तीन चार पाँच साल रहने के चांसेस बन सकते हैं, लेकिन उसके बाद मुझे आपके लाइफ लाइन में कोई भी इश्यूज नहीं दिख रहा है। मतलब जो मेजर चेंजेस आपकी लाइफ में आने वाले हैं वो मेजर चेंजेस हैं, एक तो twenty nine, one year plus minus करके चलिए twenty nine, सेकेंड मेजर चेंज होगा थर्टी वन, बदलाव जहाँ से मुझे दिख रहा है thirty six, forty two, forty seven, fifty, बहुत ही पॉजिटिव चेंज है ये फिफ्टी फोर। तो बस इतने ही चीज़ें मुझे दिखाई दे रही है, बाकी उसके बाद आपकी लाइफ बिल्कुल स्मूथ है, कहीं कोई इश्यूज मुझे नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट बहुत ही अच्छे ऑप्शंस हैं, चीज़ें बेहतर होती ही मुझे दिख रही हैं। अब चलते हैं आपके लक लाइन की तरफ। अब देखना यह है कि आपकी लक लाइन कब से सुधरी है, क्योंकि तभी से आपके इनकम होने के चांसेस बनते हैं। देखिए आपके लक लाइन में ना यहाँ पे बड़े अच्छे चेंज मुझे दिख रही है। ये एज थर्टी वन है शायद। एक तो ये यहाँ भी आपकी लक लाइन में चेंजेस बहुत सॉलिड वाले दिख रहे हैं। एक तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन में भी कोई ना कोई अच्छी चीज़ होती हुई दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे हल्की सी फिश की साइन बन रही है ट्वेंटी नाइन या थर्टी में हल्की सी। तो यहाँ पे कोई ना कोई पद मिलने के चांसेस आपके हैं। और हंड्रेड परसेंट अगर मैं श्योरली बोलूँ कि आपकी लाइफ पूरी तरह से ट्रैक पे आ जाएगी या कोई बड़ा अचीवमेंट आपको मिल जाएगा, वो मुझे थर्टी वन के आसपास से दिख रहा है, थर्टी वन या थर्टी टू के आसपास से। क्योंकि जब भी आपकी जो लक लाइन होती है उसमें जब ब्रांचेस निकलते हैं तो वो श्योरिटी देता है कि उस एज में आपको बड़ी उपलब्धि मिलेगी कोई ना कोई। तो ये पॉजिटिव चेंज बनता हुआ मुझे यहाँ पे दिख रहा है। और उसके बाद अब चलते हैं इन्वेस्टमेंट वगैरह को देख लेते हैं। एक इन्वेस्टमेंट जो कि मेन आपकी जो फेट लाइन है वहाँ पे दिखाई दे रही है, एक तो थर्टी सिक्स में और एक थर्टी एट में, दो इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद फोर्टी सिक्स में इन्वेस्टमेंट दिख रहा है यहाँ पे, एक हल्का सा इन्वेस्टमेंट आपका होगा फिफ्टी के आसपास, फोर्टी नाइन के आसपास, नहीं फिफ्टी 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 के आसपास। देन आफ्टर फिफ्टी थ्री, और यहाँ पे ये इन्वेस्टमेंट जो होगा ये बड़ा तगड़ा वाला इन्वेस्टमेंट है आपका, ये वही है फोर्टी एट फोर्टी नाइन के आसपास। और उसके साइन यहाँ भी दिख रहे हैं लाइफ लाइन पे भी, यानी इस एज में आप कोई बड़ा प्रॉपर्टी लेने वाले हैं, क्योंकि इस एज में आपकी बड़ा सा फिफ्टी के आसपास बड़ा सा ये स्क्वायर बन रहा है आपके लाइफ लाइन पे। तो कोई बड़ा सा घर या बहुत बड़ा ज़मीन या कुछ बहुत ही है अच्छा आप करने वाले हैं। तो बस यही है, बाकी आगे भी जब भी आपको एनालिसिस करवाना हो तो आप करवा लीजिएगा। अब इनके सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि गवर्नमेंट जॉब के चांसेस इनके हाथ में कितने परसेंट हैं। ट्रायंगल है, बिल्कुल है, बड़ा सा है, तो ये पद दिलाता है। स्क्वायर है, ये जुपिटर के माउंट पे। फिश का साइन, दूसरा पिक लेते हैं, इसमें मुझे फिश का साइन नहीं दिख रहा है। हाँ जी है फिश का साइन यहाँ पे छोटा सा, कोई ना कोई लाइन जो धन की रेखा है, कोई ना कोई सैटर्न माउंट और ये जुपिटर का जो माउंट है उसके बीच में कंजक्शन का काम करता हुआ एक अटैचमेंट बनाता हुआ, तो वो ये वाली लाइन मुझे दिख रही है यहाँ से, ये वाली। तो दोनों के बीच में एक सेटअप तैयार हो रहा है, दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, तो ये भी एक साइन इनके हाथ में मौजूद है। साथ ही लाइफ लाइन से कोई ना कोई लाइन जुपिटर की तरफ जाती हुई, तो बिल्कुल है इनके हाथ में, और दो दो है, तो ये भी साइन इनके हाथ में है। फिश का साइन, यश का साइन वो भी है। अच्छा, आपके हाथ में इंटरनेशनल फेम भी है। इफ़ अगर ये साइन कंप्लीट है तो आपके हाथ में नेशनल के साथ इंटरनेशनल फेम भी है। और एक यहाँ मुझे कंप्लीट फिश का साइन दिख तो रहा है, लेकिन फिर भी हम फिर से रीचेक कर लेते हैं ताकि कोई दिक्कत ना रह जाए। मुझे ऐसा लग रहा है ये कंप्लीटेड है, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ, इसलिए थोड़ा सा मन में आप एक बार खुद से देख लीजिएगा या मुझे एक बार फिर से यहाँ की पिक भेज दीजिएगा इफ़ ये कंप्लीट होगा, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब के लिए इस फिंगर के पास, यहाँ की रिंग फिंगर के पास कोई ना कोई यश का साइन होना ही चाहिए, और मुझे ऐसा लग रहा है कि है शायद।
और जब भी आपके सन लाइन को इस तरह से जब, इस तरह से जब क्रॉस टाइप स्ट्रक्चर बनता है सन लाइन पे, तो ये जो फादर होते हैं ना, उनसे मनमुटाव होता है, मतलब फादर से बनती नहीं है इन लोगों की। और तरक्की मिलने में भी देरी होती है, क्योंकि क्रॉस का साइन सिर्फ जुपिटर के माउंट पे अच्छा होता है, अदरवाइज किसी भी माउंट पे अच्छा नहीं माना जाता है। फिश कंप्लीटेड तो नहीं, देखो क्या है कि गलती मेरी भी है क्योंकि मैंने इनसे पिक मांगी नहीं सही तरीके से और मैं एक पॉइंट पे अटकी रह गई और मैंने वहीं की पिक्स ली, यहाँ की पिक लेनी मैं भूल गई। लेकिन यहाँ पे मुझे एक ट्रायंगल दिख रहा है जो कि साफ तौर पे है, तो मन की सभी इच्छाएं ये पूरी करता है। स्क्वायर भी है इनके हाथ में। यश का जो साइन है वहाँ पे मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि है कि नहीं है। स्क्वायर इनके हाथ में बहुत बड़ा है। और साथ ही देखिए अब इनके हाथ में कौन सा, किस तरह का पोस्ट मिलने के चांसेस इनके हैं। इफ़ अगर ये कंप्लीट होगा, यहाँ का जो यश का साइन है ये कंप्लीट होगा तो किस तरह के चांसेस हैं। तो याद रखिएगा गवर्नमेंट जॉब आपके हाथ में है, क्योंकि इनके हाथ में सभी चीज़ें कंप्लीटेड है गवर्नमेंट जॉब की। एक पॉइंट पे मुझे डाउट है जो मैं आगे डिस्कस करके बताती हूँ। बाकी कौन सी चीज़, कौन सा पोस्ट मिलने के चांसेस है। जब भी आपकी लाइफ लाइन ब्रेक होती है, सभी गवर्नमेंट जॉब के साइन आपके हाथ में मौजूद हैं, साथ ही आपकी जो लाइफ लाइन है वो कहीं से भी अगर ब्रेक होकर के मून माउंट की तरफ शिफ्ट हो रही है, तो याद रखिएगा इस बात को, ये लोग पीसीएस क्वालिफाई करते हैं, यानी ये लोग फर्स्ट क्लास ऑफिसर बनते हैं, ये सेकंड और थर्ड क्लास नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो ऐसे लोगों के पीसीएस ऑफिसर्स बनने के चांसेस बहुत ही हाई होते हैं। एक पॉइंट पे मुझे जो डाउट है, जिस वजह से मैंने बहुत ही ज़्यादा पिक्स इनसे मंगवाई, वो है यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब के लिए और हाई पोस्ट के लिए इम्पॉर्टेंट होता है मर्क्यूरी लाइन। अगर आपकी मर्क्यूरी लाइन को लक लाइन काट देती है तो फिर आपके गवर्नमेंट जॉब के चांसेस ना के बराबर होते हैं। ये है इनकी मर्क्यूरी लाइन, ठीक है, जो कि अच्छी है, बहुत अच्छी है। लेकिन मुझे क्या डाउट, मुझे लग रहा है कि ये लाइन इस लक लाइन को काट रही है। अब देखना ये है कि ये काट रही है कि नहीं, क्योंकि इस पिक में मुझे लग रहा है कि ये काट रही है। फिर इस पिक में मुझे ऐसा लग रहा है कि ये यहाँ पे स्टॉप हो रही है और यहाँ से ये इनिशिएट हो रही है। इस वजह से मैंने इनसे इंक लगी हुई पिक भी मांगी, तो इन्होंने दी और काफ़ी मेहनत की है इन्होंने। अब देखते हैं इसमें, यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे ये स्टॉप होती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ से एक नई मर्क्यूरी लाइन मुझे स्टार्ट होती हुई दिखाई दे रही है। अब एक जगह और देख लेते हैं, अब देखिए, ये यहाँ पे मुझे स्टॉप होती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ से एक नई मर्क्यूरी लाइन इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। इफ़ अगर ये यहाँ पे स्टॉप होगी, मुझे तो ये सेवेंटी परसेंट स्टॉप होती हुई यहाँ पे दिख रही है, थर्टी परसेंट मुझे डाउट है, पता नहीं क्योंकि सामने ये है नहीं और पिक्स इन्होंने किस तरह से ली है। इफ़ अगर ये यहाँ पे स्टॉप होगा, आप खुद से भी देख लीजिएगा एक बार, ये यहाँ पे स्टॉप हो जाए, बस इतना ही मुझे चाहिए। और यहाँ से कोई नई मर्क्यूरी लाइन अगर स्टार्ट हो रही है तो आपके पीसीएस ऑफिसर बनने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई हैं। अब अगर मैं परसेंटेज के हिसाब से बताऊं तो बिल्कुल मुझे आपके हाथ में पीसीएस ऑफिसर, देखिए रैंक टू और या रैंक थ्री वाली बात नहीं है, मैं रैंक वन की बात कर रही हूँ। रैंक वन ऑफिसर बनने के चांसेस आपके 91 या 92 परसेंट है। बाकी जो परसेंटेज मैंने काटे हैं वो बस इस मर्क्यूरी लाइन की वजह से, क्योंकि यहाँ पे मैं थोड़ी सी कंफ्यूज्ड हूँ, हल्की सी। बाकी आपके हाथ में गवर्नमेंट जॉब में जाने के चांसेस हाई हैं, 92 या 93 परसेंट हम बोल सकते हैं। हाँ, मुझे लग रहा है कि ये यहीं से इनिशिएट हो रहा है, मुझे पता नहीं क्यों इस पिक के हिसाब से मुझे लग रहा है कि ये यहाँ से इनिशिएट हो रहा है। आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कीजिए, पीसीएस ऑफिसर बनने के आपके चांसेस हाई हैं, कोई भी दिक्कत मुझे नहीं दिख रही है। और बाकी जो भी चीज़ें मुझे दिखाई दी है मैंने आपको बता ही दिया है। अब मर्क्यूरी लाइन वगैरह देख, मंगल की लाइंस देख लेते हैं कहाँ से, और कुछ मुझे दिखाई दे नहीं रहा, बाकी सब बहुत ही अच्छा है। अब जो आपने मुझसे सवाल जो भी चीज़ें की हैं, जैसे भी जो भी चीज़ें आपको पूछनी है, तो याद रखिएगा आपके हाथ में जो खुशियाँ हैं, देखिए खुशियाँ जब आती है लाइफ में तो उसके साइन हाथ में एग्जैक्ट उस उस टाइम पे बनता है। तो 29 में बड़ा बदलाव है, 31 में बड़ा बदलाव है आपके हाथ में, उसके बाद 36 में बड़ा बदलाव है और उसके बाद 50 और 54 में ये चेंजेस मुझे दिख रहे हैं। तो जो भी हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आएगा वो 29, 31, 36, 50, 51, 54 इसी एज में आएगा। और अलर्ट किस एज में रहना है आपको, तो 42 और 43 इस एज में थोड़ा अलर्ट रहना है क्योंकि ब्रेक हर जगह पे है और फैट बढ़ने के चांसेस हैं आपके 36 के बाद से, तो थोड़ा सा वेट को कंट्रोल में रखना है। बाकी और एक और बात, इस तरह से जब हाथ का कलर होता है, पाम का जब कलर होता है पिंकिश होता है, माउंट्स और कहीं कहीं वाइट होता है, ये पैसे को आकर्षित करता है। और महिलाओं का जब इस तरह का हाथ होता है तो एक तरह से इन्हें लक्ष्मी का हाथ कहा जाता है। इन लोगों के पास पैसा कहीं ना कहीं से आ ही जाता है और काफ़ी लकी माना जाता है ये हाथ। ये पैसे को मैग्नेट की तरह खींचता है अपनी तरफ। तो आज के लिए बस इतना ही, और कोई भी सवाल हो आपको तो आप बेझिझक पूछ सकते हैं। और किसी को भी अपने हाथ का या पाम का एनालिसिस करवाना हो, माफ़ कीजिएगा पाम का एनालिसिस करवाना हो, तो वो अपने पिक्स मुझे सेंड कर सकते हैं। आप व्हाट्सएप नंबर पे भी सेंड सेंड कर सकते हैं या फिर आप जीमेल पे भी।